What's up guys, welcome back to my channel, this is Rickky Thakur. तो चलिए बात कर लेते हैं बिग बॉस के आठवें और नौवें एपिसोड की। जी हाँ दोस्तों, आज दोनों ही एपिसोड का मैं एक साथ रिव्यू करूंगा क्योंकि दोनों ही एपिसोड मैंने देख लिए हैं और दोनों ही एपिसोड एक ही दिन में शूट कर लिए गए हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि वीकेंड का बार बहुत ज़्यादा लंबा था, क्योंकि संडे वाला दिन था, संडे का एपिसोड तीन घंटे का एपिसोड हो चुका था और इसके बाद शहनाज गिल और सिद्धार्थ शुक्ला जो स्टेज पे आते हैं और नेक्स्ट डे भी उनके ऊपर पूरा एपिसोड चला जाता है, यानी कि अगले दिन नौवां एपिसोड जो था वो एक घंटे का, कि टोटल चार घंटे मैंने बिग बॉस के ऊपर लगा दिए हैं आप लोगों के लिए, क्योंकि आप लोगों को बिग बॉस के अंदर की बात बताऊं और मैं भी आप लोगों को जल्दी से जल्दी अपडेट दे पाऊं, इस वजह से भी मैंने ये देख लिए हैं। और मैं आपको बता दूं कि घर में जिस तरीके से एक्टिविटी चल रही थी वैसा ही दिन स्टार्ट हुआ। दिन स्टार्ट होते ही घर में अपने अपने कामों को लेकर लोग बिजी हो गए, एक दूसरे की बातें करने लगे। और जैसे ही karan johar ने एंट्री ली स्टेज पे, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि उर्वी बहुत डरी हुई थी क्योंकि उसको लग रहा था कि शमिता और राकेश के सामने वो कहीं ना कहीं बहुत वीक पड़ती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि मुस्कान और निशांत दोनों ही सेफ हो चुके हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं स्टेज के ऊपर से जब karan johar सामने आए। सलमान खान बोलने की आदत अब बढ़ चुकी है, तो अभी karan johar का नाम निकलता बहुत मुश्किल से है। और सलमान खान की एक्टिंग करने की कोशिश भी karan johar ने खूब की, इसलिए सलमान निकल रहा था मेरे मुंह से, लेकिन मैंने फिर भी कंट्रोल किया और karan johar घुसा दिया। karan johar ने बहुत कोशिश की सलमान खान जैसी एंट्री लेने की, बातें करने की, पर नहीं हो पाएगा बॉस, तुमसे ना हो पाएगा। karan johar का मुझे एक भी अंदाज़ वहाँ पे अच्छा नहीं लगा जब वो इंडिविजुअल बात कर रहा था उस वक्त स्टेज के ऊपर। लेकिन जैसे ही घर वालों के साथ रूबरू हुआ और उसने जैसे ही क्लास लेना शुरू की, वहाँ पे मुझे थोड़ा सा लगा कि हाँ इंटरेस्टिंग हो रहा है। सबसे पहले तो उसने दिव्या की क्लास ली, क्योंकि दिव्या जिस तरीके से खेल रही है या जिस तरीके से चीज़ें कर रही है वो लोगों को बहुत ही ज़्यादा नीचा दिखा रही है घर वालों को, और अपनी बात ऐसा रख रही है, इवन मेकर्स को ही वो नीचा दिखाना शुरू कर देती है कि मेकर्स ने ये नहीं किया, मेकर्स ने ये नहीं बताया, मैं बहुत से रियलिटी शो करके आई हूँ। घर वालों को बताते हुए वो काफ़ी बार नज़र भी आई कि मुझे पता है रियलिटी शोज़ का फॉर्मेट क्या होता है, इस वजह से दिव्या की क्लास लगना जायज़ थी। और वहीं एक मेरा बहुत ही शक जो था, मैंने आपको बहुत बार बोला भी अपने पिछले एपिसोड में कि मुझे लग रहा है कि दिव्या और प्रतीक दोनों बहुत या तो पीछे से प्लानिंग करके आए हुए हैं कि झगड़ा झगड़ा झगड़ा, बाद में कुछ अलग चीज़ें करेंगे। तो वो चीज़ स्टेज पे karan johar ने भी दिव्या से और प्रतीक दोनों से क्लियर की कि आप दो दोनों को देखकर ऐसा फील हो रहा है। और दिव्या के बाद जो क्लास लगी वो प्रतीक की। जी हाँ दोस्तों, प्रतीक की क्यों क्लास लगी? देखिए, पहले तीन दिन प्रतीक ने जो स्टेज से लेकर घर के अंदर तक कोहराम मचाया हुआ था, हर किसी से लड़ाई झगड़ा, हर किसी से दिखने के लिए लड़ाई झगड़ा वो कर रहा था। सडनली जब वो कैप्टन बन जाता है, उसका रवैया चेंज हो जाता है। ये बात मैंने पहले भी आपको नोटिस करवाई थी कि एकदम कप्तान बनने के बाद उसका रवैया चेंज हो गया, घर वालों के साथ एकदम वो गुड बॉय बन गया, जैसा कि सबकी बात मानने वाला मीन बच्चा बन गया। तो पहले ही क्या था उस बच्चे को, अड़ियल बच्चा क्यों बना हुआ था? तो सडनली उसने जो स्विच किया अपना करेक्टर, वो सबको खटक गया। और karan johar ने ये बात भी प्रतीक से पूछी और साथ में ये भी पूछी कि तुम दोनों दिव्या और तुम दोनों पीछे से क्या प्लानिंग करके आए हो क्या? मीन स्टार्टिंग में एक दूसरे से लड़ाई कर करके आगे बढ़ना है और बाद में अपने आप को गुड बुक्स में रखना है। तो दोनों की क्लास खूब लगी। और साथ ही में मैं आपको बता दूं कि शमिता शेट्टी की अप्रिशिएशन हुआ है। ऑब्वियसली अप्रिशिएशन करने वाली बात है, शमिता शेट्टी ने बहुत अच्छे तरीके से चीज़ें मैनेज की हैं। इवन मुस्कान और निशांत दोनों को अप्रिशिएशन थोड़ा सा मिला है और निशांत ने तो अच्छे तरीके से ही चीज़ें हैंडल की थी। नेहा नेहा की, की काफ़ी तारीफ़ हुई है। जिस तरीके से आज के एपिसोड में, कल के एपिसोड में, संडे वाले एपिसोड में karan johar ने दिव्या की क्लास ली है या फिर प्रतीक की क्लास ली है, वैसे इनकी क्लास लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी था। उसी के साथ राकेश राकेश को भी आ, समझाया गया कि भाई तुम क्या कर रहे हो, मतलब एक तो आ, तुम्हारा डिसीज़न वैसा लग नहीं रहा जिस तरीके से हमें दिखना चाहिए या लोगों को दिखना चाहिए, जिस तरीके से राकेश की इमेज है स्टेज पे हमें दिख रहा था, एक स्ट्रॉन्ग प्लेयर है। और आ, उसकी शमिता के साथ वाकई जोड़ी बहुत अच्छी लगती है। मैं आपको बता दूं कि दोनों साथ में अच्छे दिखते हैं और ऐसा लग रहा है कि दिव्या उनके बीच में कुछ ना कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा कर रही है, वो दिख रहा था। तो ये सारी चीज़ें भी हुई, राकेश बहुत कंफ्यूज हुए। राकेश की एक बात बहुत अच्छी लगी कि उस बंदे ने एक चीज़ बहुत क्लियर की कि हाँ मैं लोगों की बातें सुनता हूँ और एक हद तक शायद मैं उनकी बातों में आ भी जाता हूँ। तो वो चीज़ जो उसने की बड़े इनोसेंट तरीके से कही और वो जायज़ भी लग रही थी। वहीं नेहा ने अपने कुछ पॉइंट्स क्लियर किए। नेहा और मुस्कान वाला जो झगड़ा, आप सबको पता है नेहा और मुस्कान का झगड़ा हो जा रहा है, लेकिन करण ने ये बात क्लियर की बड़े अच्छे तरीके से कि भाई तुम्हारा जब प्रतीक के साथ झगड़ा होता है या किसी घर में किसी और के साथ झगड़ा होता है, तब तो तुम बहुत अच्छे तरीके से अंडरस्टूड कर लेती हो और समझ लेती हो, दूसरों को भी बोलने का मौका देती हो, लेकिन मुस्कान के टाइम ऐसा क्या हो जाता है कि मुस्कान को देखते ही चिढ़ आ जाती है क्या, मतलब उसको सुनना भी नहीं चाहती। और मुस्कान भी एक ऐसी बंदी है कि जब उसको कोई सुन नहीं रहा होता वो सुनाने की कोशिश नहीं करती, अच्छा ठीक है, नहीं अच्छा ठीक है, चलता हूँ, ऐसा ऐसा वाला उसका रवैया है। तो यहाँ पे जो नेहा ने क्लियर किया, जो कि बाद में भी समझ में आया कि ये ऐसा है, नेहा ने क्लियर हालांकि पूरे तरीके से नहीं किया था, लेकिन वो समझ में क्या आया कि नेहा जो है वो कहीं ना कहीं मुस्कान के साथ अटैच्ड है उस वे में कि ये बच्ची है, और होता ना कि बच्चे के साथ एक प्यार हो जाता है, लगाव हो जाता है, और बाकी जो क्या बोल रहे हैं उससे उससे परवाह नहीं पड़ता कि लेकिन ये जिसको मैंने इतना अच्छे से ट्रीट किया है, अपना बच्चा माना है, ये मुझसे ऐसे बात करेगा, तो इस वजह से शायद नेहा फट जाती है, जो कि मैंने भी फील किया। और बाद में नेहा ने इसको क्लियर भी किया किसी घर के सदस्य के साथ कि शायद मुस्कान के साथ उसका ये इशू हो रहा है, तो वाकई ही मुस्कान के साथ नेहा का ये ही इशू हो रहा है। तो बाकी घर वालों में किसी के साथ किसी का कोई इशू नहीं था। करण को कुछ नहीं बोला, रिधिमा को कुछ नहीं बोला, इवन हमारी जो भोजपुरी स्टार है अक्षरा, उनको भी कुछ नहीं बोला। उर्वी घर से बेघर हो चुकी हैं, जैसा कि उसका डर था वो वाकई ही सामने आया। लेकिन उर्वी के घर से बेघर होते ही उर्वी ने जो गाली गलौच देना स्टार्ट किया जिशान को, वाकई ही वो हैरत अंगेज था, वो फट गई थी क्योंकि निशांत की, सॉरी सॉरी जिशान की एक गलती की वजह से उर्वी घर से बेघर हो गई थी। तो ये बात बहुत ही ज़्यादा खटकी मुझे भी, क्योंकि बहुत गलत हुआ उसके साथ और शायद वो मतलब कुछ अच्छा करती तो वो रहती, मीन अच्छा करना चाहिए था उसे, क्योंकि वो बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रही थी। और अभी भी मुझे ऐसा लग रहा है कि उर्वी अगर वापस आती है तो बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से आएगी। तो चांसेस तो हैं उर्वी मीन अच्छा खेल जाएगी, आगे जाके खेल सकती भी है, क्योंकि अभी उसको मौका इतना मिला नहीं। जो मौका मिला था उसने गवा दिया, एक हफ्ता उसने समझने में लगा दिया और समझते समझते ही उसकी सारी चीज़ें जो डामाडोल हो गई। तो अभी घर में जितने भी लोग हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं, चाहे वो मल्लिक हो और चाहे वो आ, करण हो, चाहे वो मुस्कान हो, निशांत हो, जिशान हो, दिव्या हो, रिधिमा हो, इवन प्रतीक हो, तो ये सब लोग, शमिता और राकेश तो आपको पता ही है कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, नेहा तो वैसे ही स्ट्रॉन्ग दिख रही है। तो मुझे लग रहा है कि अभी घर में बहुत ज़्यादा कंपटीशन बढ़ जाएगा और चीज़ें और से और ज़्यादा टफ हो जाएंगी, घर में टिकने के लिए और ज़्यादा इंटरटेन करना ही पड़ेगा। तो खैर घर से उर्वी बेघर हो चुकी है, बाकी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। करने भी जम के क्लास ली और अच्छे तरीके से क्लास ली, लेकिन हाँ सलमान वाला फील नहीं दे पाया, वो कहीं ना कहीं खटक रहा था। तो इसके बाद घर में आ जाते हैं शहनाज गिल और सिद्धार्थ शुक्ला, जो कि अपनी अंदाज में बिग बॉस के घर में एक बार फिर स्टेज पे karan johar के साथ मिलते हैं और अपनी खट्टी मीठी यादें और एक्सपीरियंस शेयर करते हैं और काफ़ी हंसाते भी हैं दर्शकों को। बहुत दिनों बाद दोनों को स्टेज पे एक साथ देखकर बहुत अच्छा भी लग रहा था। और इसके बाद नेक्स्ट एपिसोड, नाइन्थ एपिसोड में वो घर के अंदर जाते हैं। भाई घर के अंदर जाते ही अब घर में पूरे I mean जि, जितने भी समीकरण हैं वो बदल चुके हैं, क्योंकि karan johar ने इतना कुछ स्टेज पे बोल दिया है। दिव्या और शमिता का एकदम झगड़ा वगड़ा हो गया है। बेस्ट फ्रेंड जो फॉरएवर बेस्ट फ्रेंड बन रही थी वो अभी दुश्मन, एक दूसरे की दुश्मन बन चुकी हैं। वहीं राकेश भी अभी शमिता की साइड हो चुके हैं, दिव्या को बिल्कुल इग्नोर कर रहे हैं। प्रतीक और रिधिमा के बीच में जम के फाइट हो रही है। ये सब हो गया करण के उसमें गलती के गुब्बारे, जो गलत फहमी के गुब्बारे फटते हैं उसमें बहुत सी चीज़ें ऐसी हुई। अभी मैं नहीं बताऊंगा आपको कि किस किस ने गलत फहमी के गुब्बारे किस किस के ऊपर फोड़े, लेकिन बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गया था यहाँ पे। मैं आपको ये बता सकता हूँ कि इन सब के बीच में खटास आ चुकी है। अभी वहीं रिधिमा और नेहा के बीच में भी खटास हो चुकी है, क्योंकि स्टेज से जैसे ही वो वहाँ पे आते हैं, शहनाज और सिद्धार्थ आते हैं, तो वहाँ पे एक और गेम चलता है कि आपको किस पे ट्रस्ट है और किस पे नहीं है। ये सब चीज़ें देखते हुए हमने देखा कि एक हफ्ते के बीच में निशांत के ऊपर काफ़ी लोगों को ट्रस्ट आ चुका है और दिव्या के ऊपर सब लोगों का ट्रस्ट जा चुका है। दिव्या जिस तरीके से गेम खेल रही है और प्रतीक के ऊपर से भी ट्रस्ट जा चुका है। और इसके बाद सिद्धार्थ और शहनाज ने एक गेम और खिलवाया कि इन दोनों में से किसका हार्ट ज़्यादा काला है, दिव्या का या नेहा का। तो भाई साहब सबसे ज़्यादा वोटिंग पड़े दिव्या को, क्योंकि दिव्या का हार्ट काला है। ये घर के सदस्य के अनुसार मैं बात कर रहा हूँ, अपने अनुसार बात नहीं कर रहा। और नेहा को भी एक दो लोगों ने जो डाला तो खूब खरी खोटी सुनाई गई। और यहाँ पे बिल्कुल टीम चेंज हो गया है, बिल्कुल टीम चेंज हो गया है। अभी टीम में कौन कौन रहता है, क्योंकि पहले टीम अलग दिख रहा था, शमिता टीम एक अलग दिख रही थी जिसमें दिव्या थी, अब दिव्या वाली टीम अलग दिख रही है, शमिता की टीम अलग दिख रही है और यहाँ प्रतीक की टीम बिल्कुल अलग दिख रही है। अभी दो दो तीन तीन सदस्य हैं जो कि टीम में बढ़ चुके हैं, लेकिन इंडिविजुअल जो मुझे नज़र आ रही है वो है सिर्फ और सिर्फ अक्षरा। जी हाँ, भोजपुरी स्टार हमारी अक्षरा इंडिविजुअल नज़र आ रही है, वो किसी भी टीम का हिस्सा नज़र नहीं आ रही है मुझे। और नेहा और मल्लिक दोनों हैं अपनी ही टीम में, इन दोनों अभी टीम टीम नहीं कर रहे हैं, लेकिन एक अलग ही इनका बनता हुआ नज़र आ रहा है। तो अभी आने वाला हफ्ता बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा, मेरे साथ बने रहिए और मैं ऐसे ही आपको अपडेट देता रहूँगा और ऐसे ही आपको बताता रहूँगा आप भी क्या सोचते हैं घर के सदस्यों के बारे में, कौन सा सदस्य आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है, इसके बारे में आप मुझे बता सकते हैं। मेरे वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you, thank you very much.